Okay so finally who killed Sara का सीजन टू रिलीज हो चुका है और यार इस शो ने पूरी दिमाग की बैंड बजा दी। और जैसा कि अपन बोलते हैं, ये सीरीज कतई जहर है। तो सबसे पहले अगर अब तक सीजन वन का video नहीं देखा तो यार देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद इस video को कंटिन्यू करना, नहीं तो पूरी सीरीज बाउंसर जाने वाली है। तो स्टार्ट करने से पहले video को लाइक कर देना, मुझे पता है आपको video पसंद आने वाली है। So let's start and you just stay with us and let me explain. तो कहानी सीजन वन की स्टोरी को कंटिन्यू करती है, जहां Álex को उसके घर के बाहर एक बॉडी मिलती है। पर Álex को कोई आइडिया नहीं होता कि ये बॉडी किसकी है। पर एक चीज़ कंफर्म है कि Álex की पूरी तरह से लग चुकी है, क्योंकि ये बॉडी उसकी जेल जाने से पहले की है। तो अब इन्हें एक लॉयर जुगाड़ करना है जो इनका केस लड़ सके। तो एलिसा अपने भाई चैमा को कॉल करती है और चैमा लॉरेंजो को लेकर आता है। लॉरेंजो बोलता है कि वो सब संभाल लेगा, बस पुलिस के सामने अपना मुंह मत खोलना। जिसके बाद कोर्ट पुलिस को छह महीने का वक्त देती है इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। तब तक Álex पुलिस के सर्वेलेंस में रहेगा और उसे रोज कोर्ट आकर साइन करना होगा। तो अब Álex के पास जेल जाने से बचने का एक ही तरीका होता है कि उसे ये पता लगाना होगा कि आखिर सारा को हुआ क्या था, तभी उन्हें पता चलेगा कि ये बॉडी किसकी है और इसे किसने मारा। खैर, तो Álex एक मेडिकल सेंटर जाता है डॉक्टर एलनीस से मिलने, जिसका नाम सारा की डायरी में मेंशन होता है। तो डॉक्टर Álex को बताता है कि सारा को उसकी मॉम काफ़ी पहले लेकर आई थी। उसे सीवियर पैरानॉइड सिजोफ्रेनिया नाम की एक बीमारी थी। सिंपल भाषा में बोले तो वो एक सोशियोपाथ थी, पर यह बीमारी जेनेटिक होती है। उसे ये बीमारी बचपन से थी, पर बड़े होने पर ड्रग्स की वजह से ये और ज़्यादा खतरनाक हो गई। सारा एक सोशियोपाथ थी और उसने बहुत बुरे काम किए थे और वो किसी की भी जान ले सकती थी। तो बड़े होने पर सारा की बीमारी काफ़ी बढ़ गई थी और वो काफ़ी खतरनाक हो गई थी। सारा को लगता था कि हर कोई उसे मारना चाहता है, पर यह बात Álex को पता नहीं होती। जिसके बाद लूसिया डॉक्टर एलिनिस के पास जाती है। लूसिया डॉक्टर को एक इंसिडेंट के बारे में बताती है। जब सारा का सिक्स बर्थडे था तो वो एक पत्थर उठाकर एक लड़की को मारने वाली थी, पर वो उसे रोक लेती है। खैर, तो डॉक्टर बोलता कि ये बीमारी जेनेटिक है। लूसिया बताते कि सारा उसकी पति की बेटी नहीं है, सालों पहले किसी ने उसका रेप किया था और सारा उसी की बेटी है, पर अभी वो मेंटल हॉस्पिटल में है। डॉक्टर बताते कि सारा के इलाज के लिए पहले उन्हें उसके फादर का एग्जामिन करना होगा और उसके लिए उसके कुछ डिटेल्स चाहिए, तो उसे उस बंदे से दोबारा मिलना होगा। पर एक दिन सारा को अपनी मॉम पर शक हो जाता है और उसे लगता है कि उसकी मॉम उसे मेंटल हॉस्पिटल भेजना चाहती है, इसलिए वो अपनी मॉम का पीछा करती है। मैरीफर सारा को समझाने की कोशिश करती है, पर उसे लगता है कि मैरीफर उसकी मॉम के साथ मिली हुई है। लूसिया मेंटल हॉस्पिटल जाती है और एक बंदे से मिलती है जिसका नाम होता है एबेल मार्टिनीज, और मैरीफर उस नाम को सुन लेती है। बाद में मैरीफर सारा को उस बंदे का नाम बताती है जिससे उसकी मॉम मिलने गई थी। जिसके बाद सारा हॉस्पिटल जाती है, जहां उसे पता चलता है कि एबेल कोई डॉक्टर नहीं बल्कि एक पेशेंट है। जिसके बाद सारा एबेल से मिलती है, जहां सारा को पता चलता है कि एबेल ने उसकी मॉम का रेप किया था और वो उसी की बेटी है। और एबेल सारा से पैसे मांगता है ताकि वो जेल से बाहर निकल सके। खैर, तो मैरीना हॉस्पिटल एलरॉय से मिलने आती है और एलरॉय बताता है कि उस दिन उसने रस्सियां नहीं काटी थी बल्कि रस्सियां किसी और ने काटी थी। तो उस दिन हुआ ये था कि जब एलरॉय रस्सी काटने गया था तो वो रस्सियां नहीं काट पाता। शायद एक वजह ये हो सकती थी कि वो सारा को काफ़ी पसंद किया करता था। तभी वहाँ निकेंड्रो आ जाता है और एलरॉय वहाँ से चला जाता है। खैर, तो Álex मैरीफर को मैसेज करता है, पर मैरीफर कोई जवाब नहीं देती।
तभी क्लैरा वहाँ आ जाती है और क्लैरा मैरीफर की छोटी बहन होती है और ये सब मैरीफर का प्लान होता है क्लैरा को चैमा के करीब भेजने का। तो मैरीफर की मॉम क्रिस्टीना लेस्कानो के यहाँ काम करती थी, पर वो अचानक गायब हो गई। मैरीफर को लगता है कि ये सब उन लोगों ने ही किया है, इसलिए क्लैरा चैमा के करीब जाना चाहती है ताकि अपनी मॉम का पता लगा सके। खैर चैमा लॉरेंजो को मनाने की कोशिश करता है कि वो उसके साथ घर वापस चले, पर लॉरेंजो अब चैमा के साथ नहीं रहना चाहता था, इसलिए वो मना कर देता है। वहीं एलेक्स फॉरेंसिक हॉस्पिटल जाता है, जहां डॉक्टर उसे बताता है कि अभी तक उन्हें कुछ भी पता नहीं चला कि वो बॉडी किसकी है। अब तक उन्हें केवल इतना पता है कि उसकी मौत सिर में गोली लगने से हुई है। वहीं एलिसा एलेक्स को बताती है कि उसे स्पेन से मेल आया है और कुछ दिनों में उसे यूनिवर्सिटी ज्वाइन करना होगा। खैर मरियाना अलरॉय को बोलती है कि अब उसके गुड बाय बोलने का वक्त आ गया है, मतलब वो उसे मारने वाली थी। तो मरियाना के कहने पर ही अलरॉय ने अकाउंटेंट ओटिगो को मारा था, क्योंकि वो एलेक्स से मिल गया था जो उनके लिए सही नहीं था। और एलरॉय ने ही रुडोल्फो को स्पा में बंद किया था ताकि उसे सबक सिखा सके, क्योंकि वो अपने फैमिली के खिलाफ बात कर रहा था। जिसके बाद मरियाना इंजेक्शन उसके दवा में इंजेक्ट कर देती है और एलरॉय की मौत हो जाती है। वहीं क्लैरा चेमा को सेड्यूस करने की कोशिश करती है। क्लैरा बोलती है कि लॉरेंजो अब उसे भूल चुका है और इस बच्चे को भी, और अब हम दोनों अकेले हैं। वहीं सर्जियो एलेक्स को बताता है कि वो लोग एक थीम पार्क देखने जा रहे हैं जिसे उन्होंने कुछ वक्त पहले ही खरीदा है और वहाँ उनकी सिक्योरिटी भी नहीं होगी, तो ये उनके लिए एक अच्छा मौका होगा सीजर को ठिकाने लगाने का। एलेक्स बोलता है वो उसका काम कर देगा, पर बदले में उसे सारा का सच जानना है। सर्जियो बोलता है कि वो उसकी बहन के बारे में कुछ बातें बता सकता है, पर पता नहीं वो इसे कितना झेल पाएगा। जिसके बाद एलेक्स पार्क के लिए निकलता है और एलिसा उसका पीछा करती है। वहीं रास्ते में एलेक्स को डॉक्टर का कॉल आता है और वो बताता है कि वो बॉडी किसी आदमी की है जिसकी उम्र 40 से 45 साल के बीच थी। सीजर और सर्जियो पार्क में जाते हैं और ये उन दोनों का ही प्लान होता है एलेक्स को यहाँ लाने का, पर एलेक्स को उनका प्लान पहले से ही पता होता है और वो सब रिकॉर्ड कर रहा होता है। एलेक्स बोलता है कि उसे सच जानना है, नहीं तो वो ये सारा रिकॉर्ड मीडिया और पुलिस वालों को दे देगा। तभी एलेक्स सीजर के बैंक रिकॉर्ड की कॉपी को जला देता है। तभी एलेक्स वहां से भागता है और सीजर उस पर फायर करता है। एलेक्स एक बॉम्ब लगा देता है और वो सीजर को उड़ाने वाला होता है, पर एलिसा वहां आ जाती है और बॉम्ब फट जाता है और एलिसा घायल हो जाती है। पर एलिसा एलेक्स को वहां से जाने के लिए बोलती है और सीजर एलिसा को हॉस्पिटल लेकर जाता है। तभी सर्जियो सीजर को बताता है कि कसिनो में इनकम टैक्स वाले आए हैं और वो लोग हमारा ऑडिट करेंगे और उन्हें नकली रिकॉर्ड और टैक्स की चोरी के बारे में सब कुछ पता है और उन्हें फ्लोर की मौत के बारे में भी काफ़ी कुछ पता है। एलेक्स ने उन्हें सब बता दिया है और अब तक उन्हें यह भी पता चल गया होगा कि बेसमेंट में क्या है। वहीं सोफिया फिलिस को कॉल करती है और बोलती है कि तुम्हें ब्रूनो को जितनी जल्दी हो सके यहाँ से लेकर जाना होगा, हम मुसीबत में हैं और ब्रूनो को तुम्हारी जरूरत है। तभी रुडोल्फो का एक लॉयर आता है। रुडोल्फो ने डाइवोर्स के लिए फाइल किया है। वहीं रुडोल्फो मरियाना को बोलता है कि वो बच्चा ना तो मेरा है और ना ही निकेंड्रो का, क्योंकि उस वक्त हम दोनों स्विमिंग कंपटीशन के लिए बाहर गए हुए थे, तो फिर वो बच्चा किसका है। पर मरियाना उसे कुछ भी नहीं बताती। इसके बाद मरियाना सीजर को धमकाती है कि उसकी फैमिली को कुछ नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो उसका वो हाल करेगी जो उसने कभी सोचा भी नहीं होगा। एलेक्स अलीसा से मिलने हॉस्पिटल आता है। तभी मरियाना वहां आ जाती है। एलेक्स उससे पूछता है कि सारा के बच्चे का बाप कौन था, पर मरियाना झूठ बोल देती है और निकेंड्रो का नाम ले देती है। तभी मैरीफर वहां आ जाती है और बोलती है कि वो एलिसा से मिलने आई थी, फिर वो एलेक्स के साथ उसके घर जाती है। एलेक्स मैरीफर से पूछता है कि क्या उसे सारा की बीमारी के बारे में पता था। मैरीफर बोलते कि उसे पता था, एक बार तो उसने उस पर सीजर से भी हमला किया था और तुम्हारी मॉम को तो वो कई बार पीट चुकी थी। खैर एलेक्स एक मेल तैयार करता है, उसके पास सारे एविडेंस होते हैं लेस्कानो के खिलाफ जो उन्हें खत्म कर सकते थे। तभी एलिसा एलेक्स को गुड बाय बोलने आती है क्योंकि वो सब खत्म करके स्पेन जा रही होती है। एलेक्स बोलता है कि उसके कंप्यूटर में एक मेल तैयार है जिसमें फ्लोर के खून का और दूसरे लड़कियों के सबूत हैं जिन्हें तुम्हारे डैड ने बेसमेंट में रखा हुआ है और मेरे एक क्लिक करते ही वो मैक्सिको के सारे मीडिया चैनल और पुलिस को चला जाएगा। एलिसा बोलती है कि क्रिमिनल्स को उनकी सजा मिलनी चाहिए और वो खुद वो मेल सेंड कर देती है। इसके बाद पुलिस कसिनो में पहुंचती है और सारी लड़कियों को छुड़ा लेती है। वहीं सर्जियो सारे पैसे लेकर भागने की प्लानिंग कर रहा होता है, पर सीजर पुलिस को सर्जियो के बारे में इन्फॉर्म कर देता है और जब सर्जियो एयरपोर्ट से भागने की कोशिश कर रहा होता है तो पुलिस उसे पकड़ लेती है। क्लैरा चैमा को सेड्यूस करती है और क्लैरा का प्लान होता है कि वो लोरेंजो को चैमा से दूर करना चाहती थी और उसका प्लान वर्क भी कर जाता है। लोरेंजो उन दोनों को अनकॉम्प्रोमाइज पोजीशन में देख लेता है और भड़क जाता है। चैमा उसे समझाने की कोशिश करता है, तभी वहाँ मोंचो आ जाता है और वो लोरेंजो पर हमला करता है और चैमा लोरेंजो को बचाने के लिए उसे चाकू मार देता है और उसकी मौत हो जाती है। तो अब इन तीनों की पूरी तरह से लग चुकी है और अब इन्हें समझ नहीं आ रहा होता कि अब वो लोग क्या करें, क्योंकि घर में ऐसा कोई भी सबूत नहीं है जिससे वो लोग ये साबित कर सकें कि ये सब उन्होंने सेल्फ डिफेंस में किया है। चैमा बोलता है कि हमें एलेक्स की मदद लेनी चाहिए क्योंकि वो एक लौता इंसान है जो उनकी मदद कर सकता है। जिसके बाद वो लोग एलेक्स की मदद से उस बॉडी को जमीन में दफना देते हैं। खैर मैरीफर एलेक्स के घर आती है और कसिनो बंद हो जाने की वजह से काफ़ी खुश होती है। जिसके बाद वो लोग थोड़ी बहुत पार्टी करते हैं, मतलब अपने तरीके से करते हैं। वहीं मैरीफर को निकेंड्रो का कॉल आ रहा होता है और निकेंड्रो एलेक्स के घर के बाहर होता है और वो काफ़ी वक्त से एलेक्स पर नजर रखे हुए है। खैर एलेक्स बोलता है कि छह महीने हो चुके हैं पर अब तक उन्हें बॉडी के बारे में कुछ भी पता नहीं चला। लॉरेंजो बोलता है कि उसे समझ नहीं आ रहा कि सरकारी वकील अब तक चुप क्यों है, ऐसा लगता है उन्हें कुछ मिला है पर वो बताना नहीं चाहते। जिसके बाद एलेक्स चोरी छुपे फॉरेंसिक लैब के अंदर घुसता है, जहां उसे उस बॉडी की रिपोर्ट से पता चलता है कि वो बॉडी किसी एबेल मार्टिनिज नाम के बंदे की है, मतलब सारा की डैड की। दूसरी तरफ सर्जियो जेल से भागने की प्लानिंग कर रहा होता है। सर्जियो लॉन्ड्री में एक गार्ड पर अटैक करता है और कपड़ों के बीच छिप जाता है, जिसके बाद उसके दो साथी आते हैं और सर्जियो को जैसे तैसे करके जेल से बाहर निकाल लेते हैं। अगले दिन एलिसा स्पेन से वापस आ जाती है। एलिसा चैमा से उनके डैड के बारे में पूछती है। चैमा बताता है कि वो एकदम से गायब हो गए हैं और किसी को नहीं पता वो कहाँ हैं। जिसके बाद एलिसा एलेक्स से मिलने जा रही होती है, तभी सर्जियो उसे किडनैप कर लेता है और मैरीफर वहीं मौजूद होती है और वो सब रिकॉर्ड कर रही होती है। वहीं फिलिक्स सोफिया से मिलता है। फिलिक्स और सोफिया का डाइवोर्स हो चुका है और वो ब्रूनो के असली डैड है। सोफिया फिलिक्स को बोलती है कि वो ब्रूनो को अपने साथ यूएस ले जाए। एलेक्स एबेल के बारे में सर्च करता है पर उसे कुछ नहीं मिलता। वो मैरीफर से पूछता है कि क्या वो एबेल को जानती है। मैरीफर बोलती है हाँ वो जानती है, पर क्या उसकी मॉम ने उसे कुछ नहीं बताया। मैरीफर बोलती है कि अब हमें मिलना चाहिए। जिसके बाद एलेक्स पर पीछे से कोई हमला करता है और वो बेहोश हो जाता है। जब एलेक्स को होश आता है तो सीजर उसके सामने मौजूद होता है। सीजर उसे एक कैसेट देता है जिस पर एलिसा का नाम होता है। सीजर बताता है कि सर्जियो ने एलिसा को किडनैप कर लिया है क्योंकि मैंने उसे पकड़वाया था और अब वो चाहता है कि मैं खुद को मार दूं, केवल तुम उसे ढूंढ सकते हो। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है और सर्जियो उनके सामने सरेंडर करता है।
पर सर्जियो खुद को गोली मार लेता है। सीजर की मौत से मैरीफर काफी खुश होती है, पर एलिस को कोई आइडिया नहीं होता ऐसा क्यों है। जिसके बाद दोनों एलिस के घर जाते हैं और गलती से मैरीफर उस कैसेट को देख लेती है जिसमें एलिसा का video होता है। एलेक्स इस बात से भड़क जाता है और उसे वहां से दफा होने के लिए बोलता है। वहीं बाहर निकेंड्रो मैरीफर का वेट कर रहा होता है। दूसरी तरफ लोरेंजो चेमा से मिलता है और बोलता है कि पुलिस को वो लाश मिलने वाली है क्योंकि वहां कोई बिल्डिंग बनने वाली है, तो हमें आज रात जाकर उस बॉडी को निकालना होगा। जिसके बाद दोनों उस जगह पर जाते हैं, पर चैमा को कॉल आता है जहां उसे पता चलता है कि उसके डैड की मौत हो चुकी है और चैमा वहां से चला जाता है। वहीं क्लैरा मैरीफर से पूछते हैं कि अब सीजर की मौत हो चुकी है तो फिर वो लोग उनकी मॉम का पता कैसे लगाएंगे। तभी निकेंड्रो वहां आ जाता है। निकेंड्रो बोलता है कि सारा ने उससे बहुत कुछ छीना है, तो रुडोल्फो सारा और एलेक्स को निकेंड्रो के घर लेकर जाता है, पर क्योंकि वो लोग अच्छी फैमिली से नहीं होते इसलिए निकेंड्रो उन्हें कुछ खास पसंद नहीं करता। पर सारा को ये बात अच्छी नहीं लगती। सारा को पता था कि निकेंड्रो ड्रग्स बेचता है और उसे पैसों की जरूरत थी एबेल को छुड़ाने के लिए, तो सारा निकेंड्रो से बोलती है कि वो उसकी ड्रग्स बेचने में मदद कर सकती है और उस पर कोई शक भी नहीं करेगा, पर उसे एडवांस चाहिए। निकेंड्रो मना करता है, पर यार मर्द आदमी कितनी देर झेल पाता, आखिर वो मान जाता है। तभी मैरीफर वहां आ जाती है, जिसके बाद मैरीफर निकेंड्रो को उससे दूर रहने के लिए बोलती है। वहीं अलरॉय उन सब पर नजर रखे हुए था, जिसके बाद सारा एबेल से मिलती है और उसे पैसे दे देती है। जब निकेंड्रो अपने पैसे वापस मांगता है तो सारा उसे पैसे नहीं देती। बाद में सारा निकेंड्रो की गाड़ी की ब्रेक फेल कर देती है और जब निकेंड्रो बाहर जाता है तो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, पर वो बच जाता है। जिसके बाद एलरॉय निकेंड्रो को बताता है कि उसकी गाड़ी का ब्रेक फेल सारा ने किया था। एलरॉय बोलता है कि किसी को तो सारा को रोकना होगा, नहीं तो वो किसी की जान ले लेगी। खैर सर्जियो एलिसा को बताता है कि तुम्हारा वो video तुम्हारे डैड के पास पहुंच गया है। सर्जियो बोलता है कि ये सब मेरा होना चाहिए था क्योंकि मैंने उसकी कई बार जान बचाई है और सारा तो जैसे इस दुनिया में हमें मारने के लिए पैदा हुई थी और खुद ही कुत्ते की मौत मर गई। खैर मैरीफर एलेक्स को एक video भेजती है जो एलिसा की किडनैपिंग का video होता है। एलेक्स उस गाड़ी के नंबर से उसकी डिटेल्स निकालता है तो उसे पता चलता है कि वो गाड़ी रेंट की थी। एलेक्स चोरी छुपे उस गराज में घुसता है और उसे वो कार मिल जाती है और उस कार में उसे एक पासपोर्ट मिलता है जो एबेल की होती है, पर उसमें फोटो सर्जियो का होता है। जब एलेक्स उस पासपोर्ट को चेक करता है तो समझ जाता है कि सर्जियो ने एबेल के पासपोर्ट में अपनी फोटो लगाई है। दूसरी तरफ सोफिया ब्रूनो के पास आती है और बोलती है कि उसके डैड मेक्सिको आए हैं और हमने फैसला किया है कि तुम कुछ दिन उनके साथ यूएस जाकर रहोगे। तभी सोफिया को अचानक पेन होना स्टार्ट हो जाता है। रुडोल्फो और चेमा एलिस के घर आते हैं। रुडोल्फो पूछता है कि उसके डैड यहाँ पर क्यों आए थे। एलिस बोलता है कि सर्जियो ने एलिसा को किडनैप कर लिया है और वो उससे मदद मांगने आए थे। रुडोल्फो बोलता है कि ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है और वो पुलिस के पास जाएगा और उसे जेल भेज कर रहेगा। पर सीजर अभी जिंदा होता है तो एक बंदा सीजर के पास आता है और उसे एक पार्सल देता है जो सर्जियो ने भेजा था। तभी उसे किसी जनरल का कॉल आता है जो उसे बताता है कि सर्जियो जेल से भाग गया है। सीजर बोलता है कि अब उसे मरने का नाटक करना होगा क्योंकि उसे अपनी बेटी को बचाना है। सीजर मरने का नाटक करता है और पुलिस वाले भी उसके साथ होते हैं। डॉक्टर उसे डेथ सर्टिफिकेट देता है और अब वो ऑफिशियली मर चुका है, पर वो अब भी जिंदा होता है। तो अपन इसे क्या बोलेंगे, मरा हुआ जिंदा इंसान?
खैर ऑफिसर मोराल्स लॉरेंजो से मिलती है और बोलते कि उसे मोंचो के बारे में बात करनी है, जिसके बाद ऑफिसर मोराल्स उन तीनों से पूछताछ करती है। ऑफिसर बोलते कि जिस दिन मोंचो गायब हुआ था उस दिन उसने अपने भाई को कॉल करके ये कहा था कि वो यहाँ कोई पुराना हिसाब करने आ रहा है। लॉरेंजो बोलता है कि उस दिन उसने हमें बहुत परेशान किया था, वो काफी नशे में था, वो पुलिस को कॉल करने ही वाला था पर वो वापस चला गया। लॉरेंजो बोलता है कि वो एक गुंडा था तो जाहिर सी बात है उसके कई दुश्मन होंगे। ऑफिसर बोलते कि उन्हें लगता है कि उसे किसी चोर ने मारा होगा क्योंकि उसके बॉडी पर कोई भी कीमती सामान नहीं मिला। तो लोरेंजो ने उसके सामान गायब कर दिया था ताकि पुलिस को ये चोरी का केस लगे। खैर एलेक्स सर्जियो के प्रॉपर्टी डीड निकालता है जिससे उसे उसके घर का एड्रेस मिल जाता है। एलेक्स सर्जियो के घर जाता है और वहाँ छानबीन करता है। वहीं रुडोल्फो अपने लॉयर से बात करता है और बोलता है कि उसे किसी भी हालत में एलेक्स जेल के अंदर चाहिए। तभी ब्रूनो का कॉल आता है और वो बताता है कि मॉम हॉस्पिटल में है और रुडोल्फो वहां से चला जाता है। वहीं मैरीफर निकेंड्रो को सारी बात बता देती है। मैरीफर का प्लान होता है कि वो लोग क्लैरा के बच्चे जो कि चैमा का होता है उसके लिए मैरियाना को ब्लैकमेल करेंगे ताकि वो उन्हें उसकी मॉम के बारे में सब कुछ बता दे और ये बच्चे उनका इकलौता रास्ता है उनकी मॉम के बारे में जानने का। खैर रुडोल्फो ब्रूनो को बताता है कि तुम्हारा भाई पैदा हुआ है पर डिलीवरी में कुछ कॉम्प्लिकेशन है। वहीं मरियाना अपने लॉयर से बात करती है कि ये बच्चा उसके पति का है जो अब मर चुका है। मरियाना उस बच्चे की कस्टडी चाहती थी और ये बात रुडोल्फो सुन रहा होता है, पर रुडोल्फो ये नहीं चाहता था, इसलिए वो ब्रूनो के साथ मिलकर एक प्लान बनाता है। दूसरी तरफ लोरेंजो चेमा कहीं जा रहे होते हैं, तभी मोंचो का भाई लोरेंजो पर अटैक करता है और वो उसे मार देता है और लोरेंजो की मौत हो जाती है। दूसरी तरफ एलेक्स कुछ फोटोज चेक कर रहा होता है जो उसने सर्जियो के घर से खींचे थे और उसमें उसे एक नाम मिलता है। जब वो उस नाम को चेक करता है तो उसे सर्जियो की एक और प्रॉपर्टी डीड के बारे में पता चलता है जहां सर्जियो ने एलिसा को रखा था। एलेक्स उस जगह तक पहुंच जाता है और सीजर वहां उसका वेट कर रहा होता है, जिसके बाद वो लोग एलिसा को छुड़ा लेते हैं। एलेक्स एलिसा को ले जा रहा होता है तभी उसे गोलियां चलने की आवाज आती है। बाद में रास्ते में सीजर उन्हें मिलता है। एलेक्स पूछता है कि उसने सर्जियो के साथ क्या किया, पर सीजर उसे कुछ नहीं बताता, पर सीजर ने सर्जियो को मार दिया था। एलेक्स सीजर से सारा के बारे में पूछता है। सीजर बताते हैं कि उस बंदे ने जो तुम्हारे घर में दफन था अट्ठारह साल पहले उसने सारा को मारने की कोशिश की थी और मैंने उसकी जान बचाई थी, पर मुझे नहीं पता वो कौन था। तो सारा के पैसे देने के बाद एबेल गार्ड को पैसे खिलाकर जेल से भाग जाता है। जब सारा एबेल के रूम में जाती है तो उसे उसके रूम से एक फोटो मिलती है जो मैरीफर की मॉम और उसके डैड की होती है, जिसका मतलब ये होता है कि मैरीफर उसकी बहन है। बाद में एबेल सारा के ऊपर हमला करता है। सारा हेल्प के लिए सीजर को बुलाती है और सीजर उसे मार देता है। सर्जियो उसके पासपोर्ट को रख लेता है ताकि आगे अगर पुलिस उनके पीछे पड़ गई तो वो काम आ सके। जिसके बाद सारा अपने डैड जैसा नहीं बनना चाहती थी, इसलिए वो अपना ट्रीटमेंट कराती है। खैर ब्रूनो और रुडोल्फो सोफिया को लेकर हॉस्पिटल से भाग जाते हैं और फिर रुडोल्फो उन दोनों को यूएस भेज देता है। दूसरी तरफ एक नर्स मरियाना को बताती है कि सोफिया बच्चे को लेकर भाग गई। तभी वहाँ क्लेरा आ जाती है। क्लेरा बोलती है कि उसकी बहन मैरीफर को शक है कि उन लोगों ने उसकी मॉम को गायब किया है और वो आपको ब्लैकमेल करना चाहती है। वहीं रुडोल्फो चेमा को बताते कि उसके लॉयर का फोन आया था एलेक्स के नाम से अरेस्ट वारंट निकल गया है। दूसरी तरफ निकेंड्रो एलेक्स से मिलने आता है। निकेंड्रो ने पहले से एलेक्स को मैसेज कर दिया था कि उसके पास उसके लिए कुछ इन्फो है। निकेंड्रो एलेक्स को कुछ फोटोज देता है जो सीजर और सारा का होता है। निकेंड्रो बताता है कि सारा उसके साथ ड्रग्स बेचा करती थी, पर उन दोनों का झगड़ा हो गया। उसने कहा जो कुछ हुआ उसे वो भूलने के लिए तैयार है, पर उसने मेरी फैमिली को सब कुछ बता दिया, जिसके बाद मेरे पेरेंट्स ने मुझे फॉरेन भेज दिया। वहीं एलेक्स को यह भी पता चल जाता है कि उस दिन मैरीफर वहां मौजूद थी। निकेंड्रो बताता है कि वो अपनी मॉम के लिए गई थी क्योंकि उसे लगता है कि उसकी मॉम को लेस्कानो ने गायब किया है। एलेक्स को पता था कि डायना हंटर मैरीफर है और वो मैरीफर को मिलने के लिए बोलता है। निकेंड्रो सारा के रूम में जाता है जहां उसे वो मूर्ति मिल जाती है जो सारा ने उसके घर से चोरी की थी, और उन्हें उसके अंदर एक कैसेट मिलता है जो सारा ने रखी थी। तो उसमें उस दिन की रिकॉर्डिंग्स होती है जिस दिन सीजर ने एबेल को मारा था। तो उस दिन होता यह है कि जब सारा घर आती है तो उसकी मॉम घर पर नहीं होती और सारा वीडियो रिकॉर्ड करने लगती है। तभी एबेल वहां आ जाता है और उसे पैसे मांगता है। वो बताता है कि उसने उसकी मॉम का रेप किया और क्रिस्टीना को भी उसी ने मारा क्योंकि वो उसकी बच्चियां छीनना चाहती थी। जिसके बाद वो सारा पर हमला करता है। सारा जैसे तैसे करके सीजर को कॉल करती है और सीजर वहां आ जाता है। एबेल सारा को मार रहा होता है और सारा को बचाने के लिए सीजर एबेल को मार देता है। खैर अलीसा एलेक्स के यहाँ आती है और तभी वहाँ मैरीफर आ जाती है। एलेक्स मैरीफर को सारी बात बता देता है कि सारा उसकी बहन है और उसके डैड ने ही उसकी मॉम को मारा था। मैरीफर ये बात बर्दाश्त नहीं कर पाती और वहां से चली जाती है। तो उस दिन मैरीफर सारा से मिली थी और सारा और उसमें झगड़ा हो गया था और मैरीफर ने गुस्से में रस्सियां काट दी थी, मतलब मैरीफर ने ही सारा को मारा था। एलिसा बोलते कि ये सच है कि लेस्कानो जिसके भी करीब आते हैं वो लोग बर्बाद हो जाते हैं, तो अब किसी को उनकी ताकत खत्म करनी होगी। मैरीफर घर आती है और क्लैरा बोलती है कि सब उनके प्लान के मुताबिक हो रहा है। तभी वहाँ मरियाना आ जाती है। मरियाना बोलती है कि मैं सपने में भी क्रिस्टीना का बुरा नहीं कर सकती थी और मुझे तुम्हारे प्लान के बारे में पता है। मैरीफर बोलती कि हमसे गलती हो गई है पर किसी को सजा तो मिलनी होगी, और वो गुस्से में गन निकाल लेती है। क्लैरा उसे रोकने की कोशिश करती है और गलती से गन चल जाती है और क्लैरा को लग जाती है और उसकी मौत हो जाती है। जिसके बाद चैमा को एक कॉल आता है और चैमा हॉस्पिटल आता है, जहां चैमा देखता है कि क्लैरा अब मर चुकी है और उसका बच्चा भी, और अब उसका सब खत्म हो चुका है। जिसके बाद चैमा पुलिस स्टेशन जाता है और ऑफिसर मोरॉल से मिलता है और बोलता है कि एबेल और मोंचो को उसी ने मारा है। एबेल का इल्जाम वो अपने सर लेता है ताकि एलेक्स को बचा सके। वहीं एलेक्स कैमरे में देखता है कि एलिसा पेट्रोल लेकर कसिनो के बाहर है और एलेक्स उसे रोकने जाता है। एलिसा पूरे लेस्कानो एम्पायर को जला देती है और वो अपने आप को भी मारने वाली होती है। तभी एलेक्स वहां आ जाता है और उसे बचाने की कोशिश करता है। तभी वहां मैरीफर आ जाती है और बोलती है कि सारा को उसने मारा है, पर तब उसे नहीं पता था कि वो उसकी बहन है। तभी मैरीफर के ऊपर कुछ मलबा गिर जाता है और वो दब जाती है और वो दोनों किसी तरह वहां से निकलने में कामयाब हो जाते हैं। तो अब एलेक्स को छोड़ दिया गया है। एलेक्स बोलता है कि केवल एक इंसान है जो सारा सच जानता है और चैमा को बचा सकता है, पर उसे जिंदा होकर वापस आना होगा। तो सीजर अपने लाइफ के मजे ले रहा होता है, पर उसे एक अफसोस है कि उसने एलेक्स नाम का बेटा पैदा नहीं किया। बट वेट, स्टोरी अभी खत्म नहीं हुई है। निकेंड्रो डॉक्टर एलिनीस को कॉल करता है और सारा किसी प्रोजेक्ट की फर्स्ट पेशेंट थी। निकेंड्रो के डैड ने डॉक्टर को पैसे देने का प्रॉमिस किया था जो उसने उसे दे दिया और डॉक्टर ने एलेक्स को सच नहीं बताया था। निकेंड्रो बोलता है कि एलेक्स को लगता है कि मैरीफर ने सारा को मारा, पर उसे पता नहीं चलना चाहिए कि उसे हमने मारा। मेरा सब कुछ स्टेक पर लगा हुआ है और कहानी यहाँ से खत्म हो जाती है। तो इससे एक चीज़ तो कंफर्म है कि इसका सीजन थ्री भी हमें जल्दी देखने को मिलेगा।
तो इसी के साथ video में इतना ही। video अच्छा लगे तो video को लाइक कर देना। See you in next video, तब तक के लिए गुड बाय।